Hey guys, my name is Ankit and you are watching Gadget Capsule. आप सभी को पता होगा कि इस टाइम पर Graphic कार्ड की डिमांड्स कितनी ज़्यादा है और स्टोर्स पर कितने हाई प्राइसेस पर मिल रहे हैं। आप में से कुछ लोग यूज्ड Graphic कार्ड लेना प्रेफर भी कर रहे हैं, तो आज हम इस वीडियो के अंदर उन पॉइंट्स को कवर करेंगे जो यूज्ड Graphic कार्ड लेने से पहले आपको ध्यान में रखने चाहिए। सबसे पहले आप स्टोर पर जाएंगे और जो कार्ड आपको लेना है उसको ध्यान से देखेंगे कि उसकी कंडीशन बाहर से कैसी है, कितना पुराना है। हो सकता है आपको दो Graphic कार्ड्स हैं सेम मॉडल, उनमें से ऑलवेज ट्राई कि जो ज़्यादा न्यू लग रहा है, आई I mean mean जिसका कलर फेड नहीं हुआ है, क्योंकि over the time colour fade हो जाता है, तो जो ठीक लग रहा है उसे ही Consider करें। सेकेंड थिंग कि जब आप Graphic कार्ड लेते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि जो लास्ट यूज़ करने वाला था वो किस काम में ले रहा था। आप किसी ट्रस्टेड सोर्स या फिर इंडिविजुअल पर्सन से लेते हैं तो वो आपको बता देगा कि वो क्या काम में ले रहा था। मान लीजिए कि कोई अगर सिर्फ Graphic रिलेटेड काम में ले रहा है या फिर वीडियो एडिटिंग वगैरह करता है, विजुअल डिज़ाइनिंग करता है, तो उस कार्ड में यूजुअली इतनी प्रॉब्लम नहीं आती है। पर किसी ने ओवरक्लॉक किया है तो कार्ड के अंदर पीसीबी, कैपेसिटर्स, आईसीज वगैरह की एक लाइफ होती है, ज़्यादा यूज़ करने से वो ख़राब भी हो सकती है, उससे आपको बचना है, तो ऐसे कार्ड्स को नहीं लेना है। बट इन केस बहुत ज़्यादा कम प्राइस के अंदर मिल रहा हो तो फिर आपकी मर्जी है। बाकी सारी चीज़ें देखने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की फिजिकली कैसा है, कंडीशन कैसी है कार्ड की, पीसीबी क्लीन है या नहीं है। अगर बैक प्लेट नहीं लगी हुई है तो आपको पता चल जाएगा, स्क्रूज कम तो नहीं लगे हुए हैं, उससे भी आपको पता चल जाएगा कि हाँ अगर इस कार्ड को ओपन किया गया है तो हो सकता है इसके अंदर पहले से कोई प्रॉब्लम हो, उसके लिए ओपन किया हो। ये सब आपको ध्यान में रखना है क्योंकि यूज़ कार्ड लेने में रिस्क तो है। रस्टिंग देखना कि कहीं बहुत ज़्यादा किसी पार्ट पे रस्टिंग तो नहीं है, पीसीबी में बैंड तो नहीं है, बिकॉज काफ़ी बार कार्ड हैंग किए रहते हैं तो सपोर्ट नहीं होता है। फैन के ब्लेड्स हैं वो ब्रोकन तो नहीं है, अगर एक दो ब्रोकन भी है तो उससे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है, और अगर आपको लग रहा है कि आपको चेंज कराने चाहिए तो ईजिली वो रिप्लेस भी हो जाते हैं। अगर गंदे से यूज़ किया हुआ होगा तो बहुत ज़्यादा गंदा होगा, एक्सेसिव डस्ट होगी उसके ऊपर, अगर proper time to time clean नहीं किया हुआ है तो। आईओ देखना कि पोर्ट्स ठीक तो हैं, अंदर से कुछ मिसिंग तो नहीं है, कहीं पर बैंड तो नहीं है, अगर है तो मतलब वो अच्छे से यूज़ नहीं हुआ है। अब एक और चीज़ जो काफ़ी सारे लोग पूछते हैं कि mining में जो काम आए हुए कार्ड्स हैं वो बहुत ज़्यादा मार्केट के अंदर आ रहे हैं, तो वो लेने से पहले भी आपको वही देखना है कि कंडीशन कैसी है, पीसीबी क्लीन है या नहीं है, किसी कंपोनेंट का शेप हीटिंग की वजह से ख़राब तो नहीं हुआ है। और ऐसा नहीं है कि mining में जो कार्ड्स आते हैं वो सारे ख़राब होते हैं। कुछ लोग जो प्रोफेशनली mining करते हैं, अच्छे से काम में लिया हुआ होता है, वो लोग इसे फुल कैपेसिटी पर यूज़ भी नहीं करते हैं, अंडर वोल्ट रखते हैं, वोल्टेज कम रखते हैं ताकि हीटिंग इशू से बचा जा सके।
और कार्ड की कंडीशन होती है वो भी ठीक होती है। और जहाँ तक एक प्रॉब्लम आती है कि बायोस रिलेटेड, तो आप उसको ईजीली जो उसकी ओरिजिनल बायोस आती है उसमें रीसेट कर सकते हैं। अब एक और चीज़ आपके दिमाग में आती है कि जो यूज्ड कार्ड है वो ऑनलाइन लें या फिर लोकल मार्केट से लें, तो सिंपल सा आंसर है हमेशा लोकल मार्केट प्रेफर कीजिए। हो सकता है आपके पास में कार्ड मिल रहा हो, कोई बंदा है उसे अपना सिस्टम अपग्रेड करना हो और वो अपना पुराना Graphic कार्ड बेचना चाह रहा हो, तो आप उससे ले सकते हैं, या फिर आपके यहाँ पर कोई ट्रस्टेड स्टोर है आप वहाँ से भी ले सकते हैं। क्योंकि ऐसा होता है कि जो अंडर वारंटी कार्ड्स हैं वो मिलना बहुत मुश्किल है, इतनी आसानी से नहीं मिलते हैं। तो बस आप ये सोचिए कि अगर आपके कार्ड के साथ में इन फ्यूचर कोई प्रॉब्लम होगी तो आप क्या करेंगे। और अगर आपका GPU वारंटी के अंदर है तो प्रॉपर पेपर वर्क लेना ना भूलिएगा और चेक कर लीजिएगा कि कहीं फेक तो नहीं है। अगर आप किसी ट्रस्टेड जगह से ले रहे हैं तो वहाँ पर आप बेंच मार्किंग वगैरह भी कर सकते हैं, स्ट्रेस टेस्ट भी कर सकते हैं। और कुछ स्टोर होते हैं जो कि जो वारंटी में कार्ड नहीं होते हैं उनके ऊपर भी थ्री से सिक्स मंथ्स की वारंटी देते हैं। तो ये अच्छी चीज़ है कि इन फ्यूचर अगर आपके कार्ड के साथ में कुछ हो जाता है तो आप वहाँ पर लेके जा सकते हैं। और अगर आप फिर भी ऑनलाइन GPU ले रहे हैं तो सबसे पहले ये चेक कर लीजिए कि कम से कम रिटर्न पॉलिसी तो है, क्योंकि आजकल इंटरनेट पर स्कैम काफ़ी ज़्यादा होता है। और बाकी आप खुद समझदार हैं, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। अब लास्ट स्टेप कि आपने कार्ड फाइनल कर लिया है कि आपको वही लेना है, तो आप अपने साथ में कुछ गेम्स लेकर जाएं जो आप खेलते हैं बेंच मार्किंग के लिए। बट बेंच मार्किंग से ये पता नहीं चलता है कि कार्ड की कंडीशन अच्छी है या नहीं है, तो उसके लिए बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स आते हैं जिनसे आप GPU का स्ट्रेस टेस्ट कर सकते हैं। 10 से 15 मिनट टेस्ट रन करने के बाद में आपको पता चल जाएगा कि आपका कार्ड ठीक से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर कुछ भी प्रॉब्लम होती है तो उस कंडीशन में आपकी स्क्रीन फ्रीज हो जाती है, आपको फ्लिकरिंग वगैरह दिखने लगेगी, हो सकता है आपको जो उस पर इमेज आ रही है वो भी अच्छे से ना दिखाई दे, या फिर जो ब्लू स्क्रीन आती है वो आ जाए। तो उससे आप इजीली पता लगा सकते हैं कि आपका कार्ड कितना सही है। और मैं लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दूंगा सॉफ्टवेयर्स का, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जिनको ध्यान में रखने से आप स्कैम से बच सकते हैं। और आपको कार्ड 2-3 साल तक चलाना होता है तो ये भी चीज़ हमेशा ध्यान में रखिए, उसी हिसाब से कार्ड पसंद कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कर दीजिएगा। Thank you so much for watching this video.